जंगल में नागिन अपने बच्चे के साथ रहती थी नागिन का बच्चा कुछ खा नहीं रहा था नागिन पास की गुफा में रहने वाली गाए के पास गई गाए उस वक्त सो रही थी नागिन गाए का थोड़ा दूध निकाल कर ले गई और उसने वो दूद अपने बच्चे को पिला दिया अब इसी तरह रोज चुपके से नागिन गाय का दूद निकाल कर अपने बच्चे को पिला देती थी एक दिन अचानक गाय कहीं चली गई अब नागिन इस बात से बहुत परेशान हो उठी क्योंकि गाय का दूद ही उसका बच्चा पीता था गाय के इंतजार में नागिन का एक दिन बीद गया पर गाय की कोई खबर नहीं थी अगले दिन नागिन जंगल में गाय की तलाश करने निकली उसे एक पेड़ के नीचे गाय लेटी मिली गाय का जिस्म नीला पड़ गया था अब वो अपनी आखरी सांसे ले रही थी नागिन उसकी हालत देख समझ गई किसी सांप ने इसे काटा है नागिन ने गाय के जिस्म से सारा जहर निकाल दिया कुछ दिर बाद गाय ठीक होकर अपनी गुफा पर आ गई अगले दिन जब गाय सो रही थी तो नागिन उसकी गुफा में आई और फिर बूम